इन दिनों भोजपुरी के सारे स्टार चाहे पवन हो या फिर्ख हिसारी चाहे रितेश हो या निरहुआ सब कोई ना कोई फवं की कहानी को लेकर चर्चाओं में हैं इतने वीजी समय में बहुत कम ऐसे मौखे आते हैं जब ये सारे सितारे मिल पाती हूं इसलिए हम बताने आये हैं पवन और खिसारी से जुड़ी एक दल्चस्प खबर क्योंकि छट के मौके पर खिसारी और पवन ने पटना में एक शो किया था जहां उनके साथ यश्कुमार मिश्रा भी मौजूद थे इस दोरान पवन के साथ खिसारी लाल भी मौजूद थे जानकारी के लिए बता दें कि पवन और खिसारी ने दूसरी बार एक साथ शो किया है जहां उन्हें देखने के लिए लोगों की भीड़ भी थी फैंस की भी मौजूद थे जाते जाते बता दें कि इसी शो में दोनों के दोनों ने एक साथ खुब सारी मस्ती की तो वहीं दूसरी तरफ खिसारी ने एक बहुत श्यांदार बात कही ये क्या कर कि अगर पवन भाया को लड़का या बेटा हुआ तो मैं शेहर में लड़ू वटवाऊंगा खिसारी के इस बात पर पवन बेहत खुश हुए और उन्होंने खिसारी को लगा लिया गले इस बात को देखकर यही लगा जैसे पवन भी चाहते हैं कि वो जल्दी बन जाएं पापा वो भी बेबी बॉई के पापा नेक्स्ट नाइन न्यूज बोजपुरिया से ममता के रिपोर्ट